हेलो welcome guys, कैसे हैं आप सब लोग। मेरा नाम आसिफ और आप देख रहे हैं king bullet यूट्यूब चैनल। तो गाइस आज की इस वीडियो में बात करेंगे एक स्कैम के फ्रॉड के बारे में जो कि हमारे एक सब्सक्राइबर भाई के साथ हुआ है और उसके वजह से उनकी बाइक पूरी तरीके से, न्यूली बाइक पूरी तरीके से ग्लॉसी हो गया है। तो ये वीडियो को पूरा देखिए ताकि आप लोग को पूरा इन्फॉर्मेशन मिले और इस चीज़ से आप लोग अवेयर रहे ताकि आपके बाइक के साथ ऐसा ना हो। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखें।
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man.
तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले बात करते हैं Upstox के बारे में। यहाँ पे गाइस आप बिना कोई इन्वेस्टमेंट के आप यहाँ पे अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। एज you can see यहाँ पे मैंने फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ की अर्निंग की है बिना कोई पैसे लगाए हुए। यहाँ पे बेसिकली गाइस आपको करना क्या है कि नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके Upstox की जो एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड करना है। और ये काफ़ी ट्रस्टेड है, इसमें खुद रतन टाटा ने इन्वेस्ट किया हुआ है, तो ये काफ़ी ट्रस्टेड एप्लीकेशन है। तो यहाँ पे आपको एक डीमेट अकाउंट क्रिएट करना होगा। अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक अकाउंट नंबर लगेगा और एक डिजिटल साइन लगेगा, जिससे कि आप अपना डीमेट अकाउंट फ्री में खोल पाओगे। और जैसे ही आपका डीमेट अकाउंट बनेगा वहां पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा रेफर एंड अर्न का। बस यही एक जगह है जहां से आप पैसे कमा सकते हो। यहाँ पे बेसिकली गाइस ये लोग काफ़ी ज़्यादा पैसे दे रहे हैं एक बंदे को रेफर करने के, यानी कि पाँच सौ रुपये आपको अभी फ़िलहाल मिल रहे हैं एक पर्सन को रेफर करने के, ठीक है। यदि अगर आप इसके अंदर अकाउंट बनाते हो और अकाउंट बनाने के बाद आप किसी भी फ्रेंड को रेफर करते हो तो वहां से आपको जैसे ही आपका फ्रेंड अकाउंट क्रिएट करेगा तो आपके अकाउंट में पाँच सौ रुपये यहाँ पे मिल जाएंगे और उस पाँच सौ रुपये को आप किसी भी टाइम अपने अकाउंट में विड्रॉ कर सकते हो और उसका यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे एक पर्सन के पाँच सौ रुपये मिल रहे हैं। यदि अगर आप दस, पाँच जितने भी आपके फ्रेंड हो उसको रेफर करोगे तो उस हिसाब से आपकी अर्निंग यहाँ पे इंक्रीज होती रहेगी। तो लिमिटेड टाइम ऑफर है, अभी पाँच सौ रुपये मिल रहे हैं, हो सकता है कि इन फ्यूचर कम हो जाए, तो अभी नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए और इस चीज़ का फ़ायदा उठाइए। याद रखिए गाइस इसके अंदर अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है, उसके बिना आप अर्निंग नहीं कर पाएंगे। सो गाइस बढ़ते हैं अपने मेन टॉपिक के ऊपर। तो गाइस यहाँ पे देखो, सबसे पहले ये फोटो देखो और ये फोटो में देखो ये जो बाइक है ये न्यूली बाइक है, लाइक मात्र दो सौ या तीन सौ किलोमीटर ये बाइक चली है। मेरे पास इसके एचडी फोटो है तो मैं इसमें देख पा रहा हूँ, आप शायद आपको पता नहीं चल रहा होगा। तो दो सौ या तीन सौ किलोमीटर ये बाइक चली है। और हुआ ये कि जब royal enfield ने अपना स्टेल्थ ब्लैक जो है थ्री फिफ्टी मॉडल लॉन्च किया और जब मैंने अपना चैनल क्रिएट किया, साथ ही साथ और भी काफ़ी सारे यूट्यूबर्स जो है इस बाइक के ऊपर वीडियो बनाने लगे, तो सभी ने एक बात बताया कि ये जो है इसका मैट कलर जो है काफ़ी जल्दी ग्लॉसी हो जाता है और इसको अगर आप लोग प्रोटेक्ट नहीं करते हो तो ये काफ़ी जल्दी ग्लॉसी हो जाएगा। इसके मैट कलर को बचाने के लिए, मैट पेंट को बचाने के लिए आपको कोई ना कोई प्रोटेक्शन यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे भाई ने क्या किया कि जब इन्होंने बाइक ली तो अब इनके पास दो ऑप्शन थे, ठीक है, या तो ceramic कोटिंग या फिर लेमिनेशन, ठीक है। वैसे मैं ceramic कोटिंग के बारे में जल्दी बताता नहीं हूँ अपने चैनल पे, क्योंकि ceramic कोटिंग यार उतना भी सही और बेस्ट सोल्यूशन नहीं है अपने पेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, जबकि वहीं पे लेमिनेशन काफ़ी अच्छा काम करता है, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने लेमिनेशन नहीं करवाया, आ, कोई भी रीज़न हो सकता है, हो सकता है उनके पास अवेलेबल नहीं होगा। तो इन्होंने क्या किया कि एक लोकल शॉप पे गए और उनके पास जाके ceramic कोटिंग का पूछा। और भाई देखो लोकल शॉप वाला जो है ना उसको एक्चुअल में अभी बहुत सारे ऐसे जगह पता ही नहीं कि ceramic कोटिंग कौन कौन से बाइक पे अप्लाई होता है और कौन से बाइक पे अप्लाई नहीं होता है, टेफ्लॉन कोटिंग कौन से बाइक पे अप्लाई होता है, कौन से बाइक पे नहीं होता है, और जो मैट कलर है वो उसके ऊपर कौन सा कोटिंग सूट करेगा, ये अभी तक लाइक मतलब बहुत सारे लोकल शॉप वालों को पता ही नहीं है, ठीक है। तो इनके साथ क्या हुआ कि इनके बाइक पे आ, गए थे भाई ceramic कोटिंग करवाने, बट उन्होंने क्या किया, ceramic कोटिंग का एक्सेप्ट करके इनके बाइक के ऊपर टेफ्लॉन कोटिंग कर दी। अब देखो बाइक का हाल क्या हुआ है, 200 किलोमीटर मात्र ये बाइक चली है, 2 या 300 किलोमीटर, और बाइक का पूरा हाल देख लो, पूरा ग्लॉसी हो गया। इनके बाइक पे बेसिकली क्या किया गया कि इन इनसे जो है ceramic कोटिंग के पैसे लेकर के इनके बाइक के ऊपर टेफ्लॉन कोटिंग चढ़ा दी गई है, और जैसे ही टेफ्लॉन कोटिंग चढ़ाओगे तो आपकी बाइक पूरी तरीके से ग्लॉसी हो जाएगी। यहाँ पे गाइस रीजन ये है कि टेफ्लॉन कोटिंग जो होता है वो स्पेशली ग्लॉसी बाइक के लिए आता है, ठीक है, ग्लॉसी पेंट के लिए आता है। और ये क्या करता है कि आपके ग्लॉसी पेंट के ऊपर एक थिन लेयर क्रिएट करता है, जिससे कि आपके बाइक के ग्लॉसीनेस को और इन्हेंस कर देता है और अच्छा मतलब अच्छे तरीके से आपका जो ग्लॉसी लुक है वो दिख करके आता है टेफ्लॉन कोटिंग को चढ़ाने के बाद। और ये जो थिन लेयर बनाता है वो काफ़ी हद तक आपके ग्लॉसी पेंट को प्रोटेक्ट कर देता है, और यानी कि सनलाइट से, यूवी रेज से, तो इन सब चीज़ों से आपका जो है टेफ्लॉन कोटिंग आपके ग्लॉसी पेंट को प्रोटेक्ट करता है। बट वहीं पे गाइस ceramic कोटिंग क्या करता है, ceramic कोटिंग आपके बाइक के पेंट के ऊपर एक थिक लेयर बनाता है, और जो थिक लेयर बनाने की वजह से क्या होता है कि जो आपके बाइक का जो एक्चुअल पेंट का कलर है वो उसको खराब नहीं करता। यानी कि अगर आपका बाइक मैट भी है तो उसके ऊपर अगर आप ceramic कोटिंग करवाते हो तो वो उसके ऊपर एक थिक लेयर बनाता है, जिसकी वजह से आपकी बाइक का जो लुक है वो ग्लॉसी जल्दी नहीं होता, ठीक है। ceramic कोटिंग में भी बाइक ग्लॉसी हो जाते हैं, बट उसका रीज़न ये है कि ceramic कोटिंग भी काफ़ी अलग अलग टाइप के ब्रांड्स के साथ आते हैं, काफ़ी अलग अलग क्वालिटी के आते हैं। तो मेक श्योर कि अगर आप कभी भी कहीं भी जा रहे हो ceramic कोटिंग करवाने तो वो एक ट्रस्टेड जगह से करवाओ, और आप अपने लोकल शॉप जो भी कर रहा है ceramic कोटिंग उनसे पूछ लो भाई, हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो जाओ कि आपकी बाइक ग्लॉसी नहीं होगी, और आप उनसे गारंटी वारंटी जो भी लेना है ले लो कि अगर मेरी बाइक ग्लॉसी हुई तो भाई उसका रिस्क आप लोगे, तभी जाके करवाओ उस चीज़ को, ठीक है। क्योंकि गाइस यहाँ पे देखो ceramic कोटिंग जो होता है ना वो थोड़ा कॉस्टली होता है, तो लोकल शॉप वाले क्या करते हैं कि सस्ते वाले ceramic कोटिंग यूज़ करते हैं और वो आपकी बाइक को ग्लॉसी कर देता है। तो यहाँ पे देखो मैं ये नहीं कह रहा कि ceramic कोटिंग से ग्लॉसी नहीं होती, ग्लॉसी दोनों ही चीज़ों से हो सकती है, टेफ्लॉन से तो हंड्रेड परसेंट होगी और ceramic कोटिंग से भाई अगर आप अच्छी क्वालिटी को अच्छे जगह से कराते हो तो वहाँ पे आपको कम चांसेस है बाइक ग्लॉसी होने के। लेकिन अगर आप कोई ऐसे ही लोकल शॉप से करवा ले रहे हो सस्ता वाला तो भाई वहाँ पे आपके बाइक ग्लॉसी हो जाएगा। तो यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन रहेगा कि आप लेमिनेशन करवाओ। लेमिनेशन में आप मैट लेमिनेशन करवा लो, अगर आपकी मैट बाइक है तो वो आपके लिए बेटर ऑप्शन रहेगा और कम खर्च भी होगा आपका, ठीक है। तो ये रहा गाइस पूरा वीडियो। आई होप आप लोग समझ गए होंगे कि मार्केट में क्या-क्या स्कैम चल रहा है और जो हमारे सब्सक्राइबर भाई के साथ हुआ है भाई उनके साथ तो गलत हुआ। अब देखो क्या है कि उसके अंदर अब उनकी भी गलती नहीं है, ठीक है, royal enfield की तो गल-, गलती नहीं है, वो अब इसको रिप्लेस नहीं करेंगे टैंक को, क्योंकि भाई ये कंपनी से तो आप, उनको ऐसी नहीं मिली थी। अब ऐसे सिचुएशन पे वो सिर्फ या तो इसको रीपेंट करवा सकते हैं या फिर, अ, टैंक को रिप्लेस करवा सकते हैं, तभी उनका काम बनेगा। बट जो भी हुआ सही नहीं हुआ, क्योंकि न्यूली बाइक थी भाई, न्यूली बाइक के अंदर अगर आ-, ऐसा हो जाएगा तो बहुत ज़्यादा फील होगा, क्योंकि भाई देखो अगर आप डे टू डे बाइक को यूज़ करते हो ना तो वो धीरे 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 जब ग्लॉसी होता है तो आपको उतना फील नहीं होता कि हाँ भाई मेरा जो बाइक है अचानक से ग्लॉसी नहीं हुआ, ठीक है। धीरे धीरे होता है तो वो आपको एडजस्ट हो जाता है, आपके माइंड के अंदर, आपके मतलब आंखों में एडजस्ट हो जाता है, तो वो धीरे धीरे होता है, उतना फील नहीं होता। बट आप यानी कि कल खरीद के लेके आओ बाइक और 200-300 किलोमीटर आपकी बाइक चली है और अचानक से अगर आपकी बाइक ग्लॉसी हो जाए तो फिर क्या होगा भाई। तो भाई देखो जिनके भी साथ हुआ है उनको बस इतना ही बोलना चाहूँगा कि भाई देखो आगे से कुछ भी ऐसा करो तो पूरा रिसर्च करके करो, ऐसे ही किसी भी लोकल शॉप से जाके करा लेने से आपके साथ ऐसा दोबारा हो सकता है, ठीक है। सो आई होप गाइस आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।